दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 30 x 36 house plan की जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे इसी model को आज discuss करने वाले हैं जिसका size 30 x 36 front elevation की बात करें तो आपको बेश्ट देखने को मिलता है क्योंकि यहाँ पर मैंने जो design दिया है वो एक modern दिया है एक बेटरीन से दिया है इसी model को discuss करेंगे बूरा 30 x 36 front में प्लान मैंने बनाया है और यह हमारे सब्सक्राइबर थे वो हमें लगातार कमेंड कर रहे हैं तेसा 30 x 36 में एक यूनिक घर का design दीजिए जो की देखने में बहुत ही सुन्दर लगे उनहीं की कहने पर इस model को design किया आपको एक unique design मिलना है 30 x 36 फिट में यह जो आप बाहर गुम्टी से देख रहे हैं इसी के करण इस घर का design एक unique लगता है और चीज़ें सारी simple हैं लेकर आगर आप घर एक बेत्री घर बनवाना चाहते हैं तो कुछ unique निश्र होनी आवस्चक है आपके घर में इसी प्लान को डिसकस करेंगे पूरा ब यूट आप लगातार देख सकें दूस्तों इस small house plan पर आपको लगातार updated वीडियो मिलते हैं नेरे models मिलते हैं जो आपको देखकर एक नया idea देते हैं घर बनवाने के लिए तो आपको इस channel को subscribe कर लेना चाहिए वीडियो भी watch कर लेने चाहिए तो जो पूरा model है उससे discuss करते इस अफिल मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ इसका realistic view यह आप जो गुम्टी देख रहे हैं वगएरा इसका देखीगा इसमें इस सारा design आप देख पार होंगे proper तरीके से मैंने create किया है थोड़ी सी जूमिंग पर है अब इस सो जूम आउट करते हैं और front elevation के बात करें तो front से आपका ये stairs जहां से आप उपर जाएंगे ये कुछ मैंने green area छोड़ रखा है ये total अगर हम बात करें ये 30 feet यहां से यहां तक 30 feet है 36 feet है sorry front इसका 30 feet है 30 by 36 feet में तो ground floor के अगर बात करें तो ये इसका ground floor है सबस्पर ये आपको plur मिलते हैं इसका गुम्टी आपको पार्किंग का area आप देख सकते हैं जाब बारंदा इसे इस्तमाल कर सकते हैं वगरा ये एक window है window की design जो पीली color की आप देख रहे हैं yellow color की ये design है window है इसके बाद जैसे आप parking area में आते हैं तो आपको दो window इधर मिलती हैं और side में दो bedroom मिलते हैं तो ये इस वाले bedroom के लिए जो friend में guest room है इसके लिए मैंने door यहां से दिया है और इस door से आप entry करें अंदर जैसे इस door से इंटी करते हैं अंदर तो सबसे पहले इस corner पर आपको एक bedroom मिल जाता है और इसके बाद अगर हम बात करें यहां पर आपका latent बात मिलता है और ये stairs हैं जहां से आप ऐसे नहीं दिया यहां living area बोल सकते हैं dining area बोल सकते हैं यहां पर मैंने open रखा है आप चाहिए से close कर सकते हैं जाए एक bedroom भी separate कर सकते हैं bedroom create कर सकते हैं लेकिन मैंने open रखा है इसमें आपको problem सुना हो तो आपको तीन bedroom मिल जाते हैं देखिए दो corner पर एक इस तरफ यह आपका kitchen यह stairs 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 के नीचे आप अगर आप चाहिए store room बगारा बना सकते हैं front elevation की बात करें तो आपको यह देखिए गार बेश्ट सा मिलता है तो यही पूरा अगर मॉडल की बात करें 30 वाई 36 फ्रेट में आपको देखने को मिल जाता है ground floor अब हम बात करते हैं इसके first floor की तो first floor का अगर बात करें तो first floor पर यहाँ पर कुछ भी create नहीं किया जो आपका guest room था वही मैंने ऊपर create कर दिया है आप देख पा रहे होंगे तो यह पूरा guest room आप देख पा रहे होंगे ऊपर जैसे stairs के मादम से ऊपर जाएंग तो यह bedroom का जो gate था वो और चारो तरफ साड़े तीन फिट क यूनिक डिजाइन बनकर ready हो जाता है तो यह जानकारी है वीडियो कैसा लगा आपको model कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं सासा वीडियो ग्लाइस से जरूर करें कोई भी doubt है तो comment करके पूछ सकते हैं इसका cost अगर आप find out करना चाहते हैं तो आप हमारे small house plan application को download कर सकते है link description में भी है या play store से भी direct download कर सकते हैं उसमें total material कितना लगेगा cost कितना लगेगा इस घर को बनवाने में सब कुछ बता देता है और अगर आप हमारी paid service के इसका विशेश इसका विशेश इसका विशेश इसका विशेश इसका विशेश इसका रखें आपको 50% payment advance देना होता ह तो यह पूरा प्लान आपको जैसा भी लगा हो आप हमें कमेंट करके बताएं वीडियो को लाक्षिया जरू करें चैनल को सब्सक्राइब निंग किया तो जरू कर लें थांक्स हो